हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए November 2022 की Love Tarot Reading. तो देखिए, अगर आप जानना चाहते हैं कि November मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है या फिर आपके Partner की क्या फीलिंग्स, थॉट्स, इंटेंशंस रहेंगी, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम हम इस रीडिंग को किस साइन के हिसाब से देखें। तो देखिए, Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, मून साइन हो या सन साइन हो। और देखिए, जिस साइन के साथ आप सबसे ज़्यादा कनेक्ट करते हैं या फिर रेगुलरली अपनी रीडिंग्स देखते हैं, उस साइन के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो चलिए जी शुरू करते हैं November 2022 की Love Tarot Reading. चलिए जेमिनीज, आप लोगों के लिए देखें कि November 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली November मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है द टॉवर रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या November स्टार्टिंग में किसी चीज़ को लेकर एक घुटन, एक सफोकेशन आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। होता है ना, कभी-कभी हम बहुत कुछ कहना चाहते हैं, नहीं कह पाते हैं या फिर नहीं कहते हैं, और ये सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। कुछ जेमिनीज़ के लिए हो सकता है कि आप बहुत एक लव, प्यार, मोहब्बत अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं, एक्सप्रेस करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, नहीं कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत ज़बरदस्त गुस्सा किसी चीज़ को लेकर आप महसूस कर रहे हैं अपने Partner के लिए और वेंट आउट नहीं कर रहे हैं। तो देखिए, जो दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने आपको कहा, कहीं ये कार्ड कहता है कि एक डीपर लेवल के लिए एग्रेसिव सी एनर्जीज हैं जिसका वेंट आउट नहीं हो रहा है, एक डिस्टर्बिंग, एक अपसेटिंग सी एनर्जीज रह रही हैं। इसके लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पर एट ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि हो सकता है पीछे किसी तरीके का डिस्टेंस आप दोनों के बीच में आया। कुछ जेमिनीज के लिए हो सकता है कि यू नो आपने एक दूरी अपने Partner से बनाई, और ये भी देखिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए फिजिकल लेवल पे हो सकता है डिस्टेंस, कुछ के लिए मेंटल इमोशनल लेवल पे हो सकता है, और कुछ के लिए हो सकता है जेमिनीज आपके Partner ने एक डिस्टेंस थोड़ा सा आपसे मेंटेन किया और कहीं इसी वजह से एक परेशानी आप महसूस कर रहे हैं। और यहाँ पे देखिए मिसअंडरस्टैंडिंग का भी कार्ड है, तो हो सकता है कि इसी वजह से या फिर पीछे देखिए कोई मिसअंडरस्टैंडिंग आप दोनों के बीच में हुई जिसकी वजह से ये डिस्टेंस आया। और कहीं देखिए जो भी रहा हो जेमिनीज, कहीं November मंथ में या मिड November में आप रिकन्सिलिएशन चाहते हुए दिख रहे हैं। अगर आपके Partner ने एक दूरी बनाई तो आपको ऐसा लग रहा है कि भाई आपके Partner को वापस Relationship में आ जाना चाहिए, रिकन्सिलिएशन कर लेना चाहिए। और अगर आपकी तरफ से एक दूरी आई तो आप कहीं Relationship में वापस जाना चाह रहे हैं और बहुत ज़्यादा इस चीज़ की चाह रहती हुई दिख रही है, क्योंकि यहाँ पे देखिए थर्स्टी का कार्ड कहता है कि अगेन बहुत ज़्यादा आप इस चीज़ को डिज़ायर कर रहे हैं। जैसे होता है ना, जब हमें बहुत ज़्यादा प्यास लगती है तो हमें बस लगता है पानी मिल जाए, कोई हमें कोल्ड ड्रिंक भी ऑफ़र करता है ना, हम वो भी नहीं पीते हैं, हमें लगता है सिर्फ हमें पानी चाहिए। तो उस तरीके की एक प्यास you know reconciliation के लिए या Partner के लिए आपके मन में रहती हुई दिख रही है। आपको बहुत स्ट्रॉन्ग एक इंट्यूशन हो रही है, गट फीलिंग हो रही है कि you know आप इस Relationship में वापस जाएं, चीज़ें सब कुछ ठीक ठाक हों। लेकिन कहीं देखिए मिसअंडरस्टैंडिंग मुझे लग रहा है कि फिर भी पूरी तरीके से सॉर्ट आउट होते हुए नहीं दिख रही है। हालांकि नवंबर एंड में एम्परर का कार्ड कहता है कि आप इसी चीज़ को लेकर या फिर अदरवाइज़ भी बहुत असर्टिवली, बहुत कॉन्फिडेंटली एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, जो भी रिक्वायर्ड है वो आप करते हुए दिख रहे हैं, बहुत मैच्योरिटी से चीज़ों को डील कर रहे हैं, बहुत एक you know systematically भी आप अपने Partner से अपनी चीज़ों को, फीलिंग्स को एक्सप्रेस करते हुए दिख रहे हैं। काफ़ी प्रोटेक्टिव भी आप अपने Partner के लिए, इस Relationship के लिए होते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं जेमिनीज के आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए भी कहीं नवंबर स्टार्टिंग के लिए नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि वो भी कहीं बहुत ही डिस्टर्बिंग, बहुत ही अपसेटिंग वाली एनर्जीज में हैं। तो देखिए नवंबर स्टार्टिंग में आप दोनों की कहीं सिमिलर सी एनर्जीज दिख रही हैं। और ये कार्ड कहता है कि वो बहुत ज़्यादा किसी चीज़ को लेकर सोच रहे हैं, बहुत ज़्यादा फ़िक्र कर रहे हैं, हो सकता है रात को भी वो ढंग से ना सो पा रहे हों। और यहाँ पर देखिए फाइव ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड भी कहीं एक कॉन्फ्लिक्टिंग सी एनर्जीज़ की बात करता है और ये भी देखिए सबके लिए डिफ़र करेगा, लेकिन यहाँ पर कार्ड्स कहते हैं कि आप लोगों के व्यूज़ नहीं मैच कर रहे हैं, आप लोग सेम लेवल पे चीज़ों को नहीं सोच रहे हैं, छोटे-मोटे आर्ग्यूमेंट्स भी हो रहे हैं, या फिर आपके Partner की एक इरिटेटिंग, फ्रस्ट्रेटिंग सी एनर्जीज रह रही हैं और बहुत ज़्यादा देखिए माइंड से चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। अपने कम्युनिकेशन में हो सकता है बहुत अपफ्रंट हो रहे हैं, बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं। और कहीं देखिए किसी लेवल पे आप दोनों की ही एनर्जीज थोड़ी थोड़ी सी कंट्रोलिंग और डोमिनेटिंग वाली रहती हुई दिख रही हैं। कुछ के लिए ज़्यादा भी रह सकता है कि कंट्रोलिंग और डोमिनेटिंग आप दोनों ही हो रहे हैं, बहुत स्ट्रांगली अपने व्यू पॉइंट्स रख रहे हैं और बियॉन्ड द पॉइंट फ्लेक्सिबल नहीं हो रहे हैं। हालांकि देखिए डीपर लेवल के लिए देखें तो यहाँ पे ट्रू लव एंड कोटिंग के कार्ड कहते हैं कि आपके Partner के मन में आपके लिए बहुत ज़्यादा एक प्यार मोहब्बत है। इनफैक्ट देखिए ट्रू लव का कार्ड कहता है कि एक सच्ची मोहब्बत, एक सच्चा प्यार वो आपके लिए महसूस कर रहे हैं। कोटिंग का कार्ड कहता है कि वो आपसे शादी करना चाह रहे हैं, लॉन्ग टर्म आपके साथ रहना चाह रहे हैं, या मैं कहूँगी लॉन्ग टर्म के लिए आपका साथ वो चाह रहे हैं मन ही मन। लेकिन सरफेस लेवल के लिए देखिए उनकी कॉन्ट्रेरी सी एनर्जीज रह रही हैं, या हो सकता है देखिए आपको एक्सप्रेस कर रहे हों या आपकी तरफ से उनको वो रिस्पॉन्स ना मिल रहा हो और इसलिए वो बहुत फ़िक्र कर रहे हैं, परेशान हो रहे हैं। और यहाँ पे देखिए बैड बॉय का कार्ड कहता है कि कहीं हो सकता है कि उनकी तरफ से कुछ गलतियाँ हो रही हैं, कुछ इश्यूज़ हो रहे हैं, कहीं उनका बिहेवियर इतना अच्छा नहीं हो रहा है और इसीलिए कहीं मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो रही हैं और इसीलिए कहीं इश्यूज़ हो रहे हैं और कहीं देखिए वो बहुत ज़्यादा इस चीज़ को रियलाइज़ भी नहीं करते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि फाइव ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड उनकी तरफ से कॉन्फ्लिक्टिंग सी एनर्जीज़ की बात करता है। और अब देखते हैं जेमिनीज़ की नवंबर मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए नवंबर मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स हैं page of cups and engagement. हालांकि देखिए आप दोनों के लिए ही नवंबर मंथ की एनर्जीज बहुत ग्रेट नहीं थी, नहीं हैं सॉरी, लेकिन नवंबर मंथ में चीज़ें ठीक ठाक रहती हुई दिख रही हैं। तो हो सकता है अपने अपने लेवल पे आप दोनों ही चीज़ों को ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं और कहीं मन ही मन देखिए आप दोनों ही एक दूसरे का साथ हमेशा के लिए चाह रहे हैं। मैरिज, एंगेजमेंट, टुगेदरनेस के बारे में सोच रहे हैं। यहाँ पे एंगेजमेंट का कार्ड बहुत ही क्लियरली you know साथ रहने की बात करता है और उसी से ही रिलेटेड आप दोनों में से कोई एक छोटे-मोटे इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, कहीं मैसेजेस के थ्रू या फिर फ़ोन करके दूसरे जन को बता रहे हैं, अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस कर रहे हैं और कहीं इमोशनल सेंटिमेंटल भी होते हुए दिख रहे हैं। ये आप दोनों में से किसी की भी एनर्जीज हो सकती हैं, लेकिन जेमिनीज आपकी ज़्यादा मुझे रहती हुई दिख रही हैं। और कहीं देखिए काफ़ी एक इमेच्योर एनर्जीज भी नवंबर स्टार्टिंग में या नवंबर मंथ में रहती हुई दिख रही हैं। और यहाँ पे जस्टिस एंड ब्लाइंड साइड के कार्ड्स एकदम से कॉन्ट्ररी सी एनर्जीज की बात करते हैं। जहाँ जस्टिस का कार्ड बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील करने की बात करता है, वहीं ब्लाइंड साइड का कार्ड एक ब्लाइंड ट्रस्ट करने की बात करता है। और ये कार्ड्स एक दो चीज़ें कहते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक ने दूसरे जन पे एक ब्लाइंड यू नो अंधा विश्वास किया और अब कहीं लग रहा है कि भाई इतना विश्वास नहीं कर सकते हैं, थोड़ा सा हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन को वे करके सही गलत के बारे में सोचते हुए चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, या मैं कहूँगी ब्लाइंड ट्रस्ट नहीं करना चाह रहे हैं। और देखिए अगर हम दूसरे तरीके से देखें तो जस्टिस में जो भी लेडी होती है उसके भी आंखों में पट्टी बंधी होती है। तो उस पट्टी का ये होता है कि भाई इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स को कहीं ब्लॉक करके कंप्लीटली माइंड से डील कर रहे हैं, सही गलत के हिसाब से चीज़ों को डील कर रहे हैं, या फिर इमोशंस को नहीं बीच में आने दे रहे हैं। तो कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि बहुत ज़्यादा अब सही क्या है, अब गलत क्या है, उस हिसाब से चलना चाह रहे हैं। तो फिर से मैं कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए ये हो सकता है कि अगेन पीछे बहुत ट्रस्ट किया, अब नहीं करना चाह रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है कि इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स को ब्लॉक करके कहीं उनको साइड में रख के कंप्लीटली माइंड से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। एंड देखिए एंड नवंबर के लिए यहाँ पे independent and nine of cups reverse के कार्ड्स कहीं हैप्पीनेस की बात करते हैं, जॉय की बात करते हैं, कहीं यू नो एक आ, मैं कहूँगी टुगेदरनेस की भी बात करते हैं, लेकिन साथ ही साथ एक मिसिंग फीलिंग भी रहने की बात करते हैं। और हो सकता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बियॉन्ड द पॉइंट अपनी फीलिंग्स, इमोशंस या फिर यू नो फिजिकली, मेंटली दूसरे Partner पे डिपेंड नहीं होना चाह रहा है। हो सकता है ऐसा लग रहा हो कि भाई बहुत हो गया अब, you know इतना ज़्यादा Partner के ऊपर डिपेंड होना और उसकी वजह से इतने परेशान होना। अब Relationship में है, ठीक है, अपना एक हम ये भी कह सकते हैं कि डिटैच्ड अटैचमेंट, इनफैक्ट देखिए डिटैच्ड अटैचमेंट बहुत एक हार्ड वो हो जाता है, लेकिन यहाँ पे इंडिपेंडेंट का कार्ड सिंपली कहता है कि Relationship में है और कहीं लव भी है, लेकिन बहुत डिपेंडेंट अपनी you know emotions के लिए, लव के लिए दूसरे जन पे नहीं होना चाह रहे हैं। ये अगेन आप दोनों में से किसी की भी एनर्जीज रह सकती हैं, लेकिन जेमिनीज आपकी मुझे ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए नवंबर 2022 की लव टैरो रीडिंग। और नीचे मुझे ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन पे कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।